हेलो स्टूडेंट, chemistry के ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है chemistry के प्रश्न बैंक के lesson 14 से क्वेश्चन नंबर 6 के आंसर को समझना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा क्वेश्चन है रेशेदार प्रोटीन, मतलब जिसे फाइब्रस प्रोटीन भी कहते हैं, और गोलाकार प्रोटीन में अंतर लिखिए। तो ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि फाइब्रस प्रोटीन और ग्लोबुलर प्रोटीन में अंतर लिखिए। ठीक है, तो आणविक संरचना के आधार पर प्रोटीन दो प्रकार के होते हैं, रेशेदार प्रोटीन और गोलाकार प्रोटीन। होता क्या है कि आणविक संरचना में क्या था, प्रोटीन की जो चेन होती है उसमें समांतर क्रम में अगर प्रोटीन की चेन हाइड्रोजन बंधों द्वारा जुड़ी हो और एक रेखीय रचना बनाती तो ऐसे प्रोटीनों को हम रेशेदार प्रोटीन बोलते हैं। और अगर प्रोटीन की रचना कुंडली वाली होती तो फिर उसे क्या बोलते हैं, कुंडलीकृत रचना होती तो ऐसे प्रोटीन को गोलाकार प्रोटीन कहते हैं। ये त्रिविमी रचना होती है शाखायुक्त, ठीक है ना। अब देख लेते हैं, तो पहला तो नाम से स्पष्ट है कि इनकी संरचना रेखीय होती है क्योंकि रेशेदार है, रेशेदार मतलब धागेनुमा, ठीक है ना। और गोलाकार प्रोटीन तो इनकी रचना गोलाकार होती है। और रेशेदार प्रोटीन जो होते हैं वो केवल सांद्र अम्ल और सांद्र क्षार में ही घुलते हैं, पानी में बिल्कुल भी नहीं घुलते। जबकि गोलाकार प्रोटीन जो होते हैं वो जल में और तनु अम्ल और तनु क्षार में भी घुल जाते हैं, जबकि ये तनु अम्ल न तो तनु अम्ल और क्षार में घुलेंगे और न ही जल में घुलेंगे, ठीक है ना। ऐसा भी अंतर बोल सकते हैं कि ये जल में अघुलनशील होते हैं और ये जल में घुलनशील होते हैं। इस तरह से भी आप आंसर लिख सकते हो, ठीक है। अगला देखते हैं कि जो रेशेदार प्रोटीन होते हैं वो जीवों की संरचनात्मक इकाइयाँ बनाते हैं। संरचना कैसे हो गई, जैसे हमारी त्वचा हो गई, नाखून हो गए, बाल हो गए, सींग हो गए, नाखून, पंख, इस तरह से क्या होता है कि हमारे जीवों की क्या होती है, संरचनात्मक इकाई बनाती है, ठीक है ना। तो यहाँ नाखून दो बार लिख दिया हमने तो उसको हटा देते हैं एक बार को, ठीक है ना। तो जीवों की संरचना जैसे त्वचा, बाल, सींग, नाखून, पंख आदि बनाते हैं। और ये क्या करते हैं कि ये जो गोलाकार प्रोटीन होते हैं असल में ये एंजाइम होते हैं, हार्मोन होते हैं, ठीक है ना। तो जैसे कैसे होता हार्मोन होते हैं तो ये हमारे शरीर में होने वाली जैविक क्रियाओं को क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं। तो जैविक क्रियाओं को उत्प्रेरित करना ये काम एंजाइम का होता है, तो हमने एक एंजाइम इसका उदाहरण लिखा है। उसी प्रकार उपापचय को कंट्रोल करना, तो मेटाबॉलिज्म को बहुत से एंजाइम कंट्रोल करते हैं, तो उसमें हमने एक एंजाइम लिखा इंसुलिन, जो हमारे ब्लड में क्या करता है, ग्लूकोज के लेवल को कंट्रोल करता है। और ऐसे रोगों से बचाव के लिए हमने ग्लोब्यूलिन लिखा, क्योंकि हमारी जो प्रतिरक्षा तंत्र है उसमें ग्लोब्यूलिन प्रोटीन क्या करता है, एंटीबॉडी बनाता है। तो इस तरह से हमने क्या करा, इस तरह से एग्जाम्पल लिखे। जैसे केराटिन हो गया तो इससे बाल, सींग, नाखून बनते, कोलेजन से मांसपेशियाँ बनती है, कोलेजन और मायोसिन से। तो इस तरह से हमने क्या करा, जो यहाँ पे लिखा उसी के आधार पर यहाँ नीचे हमने क्या करा, कुछ प्रोटीनों के नाम लिख दिए, ठीक है ना। तो एक बार फिर से देख लेते हैं कि इनकी संरचना रेखीय होती है, इनकी गोलाकार होती है। ये केवल सांद्र अम्ल और सांद्र क्षार में घुलते हैं, जबकि ये जल और तनु अम्ल और क्षार दोनों में घुल जाते हैं। ये जीवों की संरचना जैसे त्वचा, बाल, सींग, नाखून, पंख आदि बनाते हैं, जबकि ये जीवों में जैविक क्रिया को उत्प्रेरित करते हैं, उपापचय को कंट्रोल करना है, रोगों से बचाव आदि कार्य करते हैं। इसके एग्जाम्पल हुआ केराटिन, कोलेजन, मायोसिन आदि, जबकि इसके उदाहरण होगा एंजाइम, इंसुलिन, ग्लोबुलिन आदि, ठीक है। तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक आप पढ़ते रहिए। Best of luck for your exam.